नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur की रहने वाली रूपाली धमगाए जो एक क्रेडिट कार्ड यूज़र हैं, उसके साथ में एक बड़ा फ्रॉड हुआ। रूपाली DBS बजाज फाइनेंस की एक क्रेडिट कार्ड है। रूपाली ने एक क्रेडिट कार्ड ली। रूपाली के घर पे बाय पोस्ट एक क्रेडिट कार्ड आया, लेकिन रूपाली ने इस क्रेडिट कार्ड को यूज़ नहीं की, उसे ओपन ही नहीं की, ना ही उसका पिन जनरेट की। कुछ दिनों के बाद रूपाली को एक फ़ोन आया। फ़ोन पे ट्रू कॉलर पर लिखकर आया कि ये फ़ोन बजाज फाइनेंस के तरफ से है, क्रेडिट कार्ड की तरफ से है। रूपाली ने उस फ़ोन को पिक की। रूपाली से एक मैडम बातचीत कर रही थी। बातचीत में मैडम के पास में रूपाली की कुछ अहम जानकारी थी जो रूपाली ने फॉर्म पे फिल की थी। खास बात तो ये है कि उस मैडम को ये भी जानकारी थी कि रूपाली ने अभी तक DBS बजाज फाइनेंस के कार्ड को यूज़ नहीं किया, यानी कि उसे इशू नहीं किया है। इतनी जानकारी होने के बाद किसी भी यूज़र को ऐसा लगेगा कि यह फ़ोन कंपनी से है, क्योंकि कंपनी के पास में इतनी सारी जानकारी कैसे है। बातचीत में रूपाली से कहा गया कि अगर आप क्रेडिट कार्ड को यूज़ नहीं करेंगे तो सालाना एक हज़ार रुपये चार्ज कटेंगे। रूपाली ने कहा कि मुझे यूज़ नहीं करना है, इसे डीएक्टिवेट कर दीजिए। उस मैडम ने डीएक्टिवेट करने के लिए रूपाली से ओटीपी मांगा। बाईस सात दो हज़ार तेईस को रूपाली के फ़ोन पे एक, एक ओटीपी आया और एक नहीं बल्कि ये ओटीपी तीन बार आया। तीनों बार रूपाली ने ओटीपी दी और रूपाली ने यह सोचकर ओटीपी दी कि वो अपने क्रेडिट कार्ड को बंद कर रही है। कुछ दिनों बाद क्रेडिट कार्ड से एक और फ़ोन आया, मैसेज आना शुरू हो गए कि आपके क्रेडिट कार्ड पे पच्चीस हज़ार रुपये जो आपने खर्च किए हैं उसे आपने भरा नहीं है, उसे भर दीजिए। रूपाली शॉक हो गई कि जिस क्रेडिट कार्ड को उसने अभी तक ओपन नहीं की, जिससे उसने उसका पिन जनरेट नहीं की, फिर पच्चीस हज़ार रुपये कट कैसे गए। रूपाली को बाईस सात को हुए उसके साथ में इस घटना इस घटना के बारे में सब कुछ समझ गया कि रूपाली के साथ में पच्चीस हज़ार रुपये का फ्रॉड हुआ है। रूपाली ने जा कर के साइबर में कंप्लेन भी की। दोस्तों, सवाल ये उठता नहीं है कि पच्चीस हज़ार रुपये का फ्रॉड हुआ। हो सकता है कि आप ये सोच रहे होंगे पच्चीस हज़ार का ही तो फ्रॉड हुआ है, लेकिन सवाल ये है कि जिस बजाज फाइनेंस की तरफ से जो फेक कॉल आया था उसके पास में बजाज की यानी कि DBS कार्ड की जानकारी उसके पास में कैसे गई। दो चीज़ें होती हैं संभवतः, एक या तो बजाज फाइनेंस का जो DBS क्रेडिट कार्ड की जो टीम है उसी में से काम करने वाली किसी महिला ने ये काम की होगी। दूसरी बात कि क्या बजाज फाइनेंस अपने क्रेडिट कार्ड के उपभोक्ताओं की जानकारी किसी अन्य फ्रॉड करने वाली एजेंसी को दे रही है। ये दो सवाल इस बीच इस बीच खड़े होते उत्पन्न होते हैं। जैसे कि छोटा सा उदाहरण देखेंगे कि अगर किसी बैंक में कोई व्यक्ति काम कर रहा है तो उसके पास में बैंक के अकाउंट नंबर, किसी व्यक्ति का अकाउंट नंबर, व्यक्ति की सारी डिटेल्स होती है जो अपने बैंक में फॉर्म पे फिल करता है। और अगर कोई बैंक से फ़ोन करे और उसकी जानकारी बताए कि आपका कार्ड नंबर ये, अकाउंट नंबर ये, आपका फ़ोन नंबर ये है और आप यहाँ रहते हैं, मतलब सारी जानकारी अगर दे जो पर्सनल है, तो किसी भी व्यक्ति को ये विश्वास हो जाएगा कि ये फ़ोन उसके बैंक से ही आया है।
तो दो सवाल उठते हैं DBS क्रेडिट कार्ड पे बजाज फाइनेंस के, कि अपनी जो उनके कस्टमर हैं, जो उनके उपभोक्ता हैं, उनकी सिक्योरिटी, उनकी प्राइवेसी कितना मायने रखती है। खैर, बीसीएन आपसे अपील करता है कि किसी भी हालत में आप ऐसे केसेस जब हो रहे हो तो अपना ओटीपी शेयर ना करें। अगर आपको बहुत ही प्रॉब्लम है, कुछ करना है, तो सबके एक लीगल वेबसाइट है, उस पर जाके काम करें या फिर जो नियरेस्ट ब्रांच है उस पर संपर्क करें। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।